Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. Polygon Matic एक ऐसा crypto in the cryptocurrency market जिसने पिछले तीन महीने में काफी कुछ झेला, काफी कुछ देखा polygon matic के इन्वेस्टर्स ने। एक dump, उसके बाद एक साइडवे मूवमेंट, एक pump, तीनों के तीनों चीजें यहाँ पे देखने को मिली। आज के टाइम में polygon matic कर क्या रहा है, क्यों प्राइस जो है polygon matic का वापस रिकवर हो रहा है आफ्टर एसईसी का यहाँ पे जो ब्लेम आया on Polygon Matic that it is just a security. इस चीज के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक डिस्क्लेमर और देना चाहते हैं कि कोई भी आदमी आके आपके कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करके ये बोले कि हमारा व्हाट्सएप नंबर है तो उनसे बच कर रहना, वो सारे के सारे स्कैमर्स हैं। किसी भी सोशल मीडिया से कभी भी हम आपसे कनेक्ट नहीं करते एंड किसी को भी आपने अपने crypto सेंड नहीं करने। किसी को अगर आपने अपने crypto सेंड करे तो समझ लीजिए वो crypto आपके हाथ से चले गए, वो कभी भी वापस नहीं आएंगे, कोई भी उनको रिकवर नहीं करवा पाएगा। Polygon Matic is probably one of the crypto जिससे काफी लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं एक अच्छा खासा run in the next bull run. Polygon Matic is probably one of the crypto जिससे काफी लोग उम्मीद लगाए बैठे हैं कि अच्छा खासा प्रॉफिट हम लोगों को देगा। Looking into all the partnerships, looking into all the things which are currently happening in Polygon Matic. आज सुबह हम लोगों ने आपके साथ शेयर करा है ना टेलीग्राम चैनल की polygon matic की किन किन कंपनीज के साथ यहाँ पे पार्टनरशिप्स है एंड वो नाम काफी बड़े हैं, जैसे कि आप साइड में देख भी सकते हो। यहाँ पे अगर हम टॉप टेन ब्रांड्स की बात करें, सबसे पहले आता है यहाँ पे ड्राफ्ट किंग्स, सेकंड आता है नथिंग फोन, थर्ड आता है स्ट्राइप, फोर्थ आता है रेडिट, फिफ्थ आता है डिज्नी, तो सिक्स्थ आता है एडिडास, सेवेंथ आता है नेशनल फुटबॉल लीग, एट्थ आता है Starbucks, then Adobe and then Meta. And ये कुछ ऐसे ब्रांड्स हैं जिनके साथ polygon matic ने टाई अप कर रखा है या पार्टनरशिप्स कर रखी है, जहां पे वो अपनी अलग अलग सर्विसेज जो है वो यहाँ पे डिलीवर करते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे साइड में इस चार्ट में देख सकते हो। And this chart has been shared with you on the Telegram channel, तो अगर आप लोगों ने ज्वाइन नहीं करा है तो ज्वाइन कर लीजिए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अब जैसे हमने इस वीडियो की स्टार्टिंग में बताया आपको, polygon matic ने पिछले तीन महीने में काफी कुछ देखा। एक dump देखा जहां पे एसईसी ने polygon matic को ब्लेम करा जस्ट एज ए सिक्योरिटी। आज के टाइम में polygon matic का वो क्या रिवर्ट गया, किस चीज की वजह से polygon matic यहाँ पे वापस pump कर रहा है, वो चीज यहाँ पे देखने में बहुत इंटरेस्टिंग है, because यहाँ पे दोनों चीजें फंडामेंटल की अगर हम लोग बात करें, यहाँ पे एक नए CEO जो है वो अपॉइंट करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे अगर हम लोग बात करें, काफी चीजें जो है वो डेवलप हो रही है इन polygon matic. Polygon 2.0 की जहां पे बातें हो रही हैं, काफी कुछ चीजें जो है polygon matic एक प्लेट में रखता है जहां पे वो बात करता है टू the developers. तो साइड में आप देख सकते हो हमने ओपन कर दिया है कॉइन गेको। आप करंटली जो ग्लोबल मार्केट है that is up point six percent, BTC is up point six percent, ETH is up point three percent. Polygon Matic की बात करें एट नंबर थर्टीन पोजीशन, टॉप टेन से बाहर आया polygon matic जैसे ही इसको लेबल दिया गया एज सिक्योरिटीज फ्रॉम एसईसी।
काफी एक्सचेंजेस है जिन्होंने डीलिस्ट करा पॉलीगॉन, इंक्लूडिंग रॉबिनहुड। यहाँ पे अगर हम पॉलीगॉन की बात करें, जैसे हमने आपको बताया था लास्ट थ्री मंथ्स में polygon matic ने सब कुछ देखा है। यहाँ पे एक dump जहां पे polygon matic चल रहा था at around dollar and twenty cents, वहां से नीचे आया एंड इसने ब्रेक करा सिक्सटी सेंट्स का लेवल। आज के टाइम में जहां पे चल रहा है सेवेंटी थ्री सेंट्स में, पॉइंट टू परसेंट आप है in the last twenty four hours. Last thirty days से अगर आप कंपेयर करते हो सेवनटीन परसेंट आप, लास्ट फोर्टीन डेज से फिफ्टीन पॉइंट वन परसेंट आप, लास्ट सेवन डेज से फाइव पॉइंट सेवन परसेंट आप। सो polygon matic के इन्वेस्टर ने लास्ट थ्री मंथ्स में सब कुछ देख लिया। एक dump इन दी प्राइस, उसी के साथ साथ यहाँ पे कुछ डेवलपमेंट्स एंड अगेन प्राइस जो है वो जंप हो रहा है। polygon matic की अगर हम लोग बात करें, we easily see Polygon Matic again coming in the top ten and इसमें कोई भी शक नहीं है हम लोगों को एटलीस्ट। बट यस, यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं, काफी अच्छा कंपटीशन जो है polygon matic फेस करेगा इन दी मार्केट, जहां पे आज के टाइम में सोलाना काफी अच्छा कर रहा है, जो कि ऑल्दो इसका कॉम्पिटिटर नहीं है, डायरेक्ट कॉम्पिटिटर नहीं है। जहां पे हम बात करते हैं लाइट कॉइन की, जिसकी हाल्विंग है in the month of August. जहां पे हम लोग बात करते हैं डॉज कॉइन की, although just as a meme token market में है, बट यस काफी लोगों ने डॉज कॉइन यहाँ पे परचेज कर रखा है। So now the question comes back कि पॉलीगॉन यहाँ पे pump क्यों कर रहा है, क्या चीजें हो रही है पॉलीगॉन में, एंड उसके लिए चलते हैं एक आर्टिकल में जहां पे ये बहुत ब्यूटीफुली एक्सप्लेन करा गया है all the reason, in fact दो रीजन जिसकी वजह से पॉलीगॉन में आज की डेट में हमें pump देखने को मिल रहा है and will the pump continue, इसके बारे में भी बात करेंगे आगे की इस वीडियो में। सो, ये आर्टिकल शेयर हुआ था इन कॉइन टेलीग्राफ, जहां पे बताया था new CEO Polygon decentralised governance plan, Matic's intraday gains come as a part of a broader price jump that started after Polygon appointed its former chief legal officer Mark Boiron as the new CEO on July 7th. Since then, Matic USDT has gained nearly 15%. यहाँ पे खाली ये नहीं है न्यूज, यहाँ पे न्यूज ये भी है कि Polygon 2.0 की यहाँ पे बातें हो रही हैं। Meanwhile, the price gains also appear as Polygon prepares to implement a sequence of network upgrades as a part of its Polygon 2.0 overhaul, namely the establishment of a decentralized governance protocol by July 17th. Matic whales get bigger. अब यहाँ पे whale जो है वो भी पॉलीगॉन को परचेजेस कर रही हैं। वेल्स एंड कहीं ना कहीं रिटेल इन्वेस्टर ये जानता है कि जो भी crypto आज के टाइम में ऑन डेवलपमेंट काम कर रहा है, इनफैक्ट 2022 से हम ये आपको बोलते हुए आ रहे हैं, जो भी crypto यहाँ पे काम कर रहा है ऑन बेटरमेंट, जो भी crypto यहाँ पे काम कर रहा है ऑन डेवलपमेंट फ्रंट, उससे आपको ज्यादा उम्मीदें होनी चाहिए। हम लोगों को पर्सनली उम्मीदें ज्यादा हैं on Polygon, and that is why Polygon is one of the crypto जो हमारे बैग्स में नंबर वन में आता है after obviously bitcoin and Ethereum. Polygon की अगर हम बात करें तो काफी वेल जो है वो इंटरेस्टेड हमेशा रहती है in Polygon. Matic's price rally on 11th of July succeeded a period of strong whales accumulation. For instance, the supply of Matic held by entities with a balance between 10 million and 100 million tokens has increased by more than 1% in July so far. And जुलाई की अभी खाली स्टार्टिंग हुई है। एंड यही फैक्ट यहाँ पे ये भी बताता है कि जैसे ही पॉलीगॉन का प्राइस वन डॉलर के नीचे आता है, कहीं ना कहीं वेल्स भी इंटरेस्टेड होती है, उसी के साथ साथ many retail investors are interested in buying Polygon because they see a future in this crypto. They see Polygon breaking one dollar very easily and उससे भी ऊपर जाएगा, because यहाँ पे वेल्स की जहाँ पे हम लोग बात करें, They are very tactically correct, जहां पे वो लोग खाली प्रॉफिट की बात करते हैं, प्रॉफिट की बात करते हैं, they want the retail investor to occur losses, but यहाँ पे वेल्स भी अक्यूमुलेट कर रही है, रिटेल इन्वेस्टर्स भी पॉलीगॉन को यहाँ पे एक्यूमुलेट करते जा रहे हैं। तो क्या इसका मतलब कि पॉलीगॉन का प्राइस अब ड्रॉप नहीं हो सकता? दैट इज अनदर क्वेश्चन जो आप लोग पूछना चाह रहे हैं। Yes, we see a down trend. Down trend में अगर हम लोग बात करें, polygon matic कहीं ना कहीं 50 सेंट्स तक जा सकता है, उसकी पॉसिबिलिटीज मार्केट में है। आज के टाइम में जहां पे crypto market, overall crypto market का सेंटीमेंट जो है वो एक बैलेंस चल रहा है, जहां पे लोग ज्यादा पॉजिटिव भी नहीं है, ज्यादा नेगेटिव भी नहीं है, बट एक bad news in the crypto market can very easily crash most of the cryptos. Polygon को या किसी भी और crypto को जिसको हम एक्यूमुलेट करते हैं, जिसको हम अपने पोर्टफोलियो में रखते हैं, दोनों साइड ऑफ द कॉइन हम लोगों को देखना चाहिए। When we are positive about some crypto, अगर वो नेगेटिव जाता है तो हमारा क्या स्टांस होगा, उस चीज के लिए हम लोगों को रेडी रहना चाहिए। बात यहाँ पे करें Polygon 2.0 की, and that is very beautifully explained in their own website. इनकी वेबसाइट में जाते हैं, यहाँ पे आप देखते हो Polygon 2.0, A vision for Polygon future that brings Ethereum to internet scale, just as anyone can create and exchange data. Polygon 2.0 proposes a protocol that enables anyone anywhere to create, program and exchange value. यहाँ पे और भी डिटेल दी गई है ब्लॉग के थ्रू। ब्लॉग यहाँ पे आके आप पढ़ सकते हो, जहाँ पे बात करते हैं अनलिमिटेड स्केलेबिलिटी, यूनिफाइड लिक्विडिटी की। यहाँ पे लिखा है our vision for Polygon is simple, to build a value layer of the internet, just like the internet allows anyone to create and exchange information. The value layer is a fundamental protocol that allows anyone to create, exchange and program value. यहाँ पे ऑल्दो पॉलीगॉन को लेके काफी लोग एक चिंतित जरूर हैं जब से एसईसी ने यहाँ पे क्लेम करा कि Polygon is just a security, but काफी लोग यहाँ पे पॉजिटिव शुरू से रहे फॉर पॉलीगॉन, बिकॉज एक ऐसा crypto मार्केट में है जो काफी ट्रांसपेरेंट है, एक ऐसा crypto मार्केट में है जो काफी वोकल है about whatever things are happening there, एक ऐसा crypto जिसकी पार्टनरशिप्स काफी स्ट्रांग है। अगर आप किसी भी crypto के बारे में पढ़ते हो या किसी को भी आप फॉलो करते हो, Polygon Matic would be one of the crypto जिसको हर किसी ने मेंशन करा होगा। Polygon Matic is probably one of the crypto जिसको लेके काफी लोग यहाँ पे बुलिश हैं फॉर द लॉन्ग टर्म। जहां पे हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट बुल रन की, polygon matic का क्या होगा in the future, polygon matic कहां तक जा सकता है in the next bull run. अब ये अलग अलग स्पेकुलेशन, अलग अलग अजम्पशन है लोगों की, बट यहाँ पे एक चीज पक्की है, polygon matic जहां पे काम करता है ऑन डेवलपमेंट, साथ ही साथ पार्टनरशिप्स उसने काफी अमेजिंग कर रखी है अभी तक, एंड I am sure आगे भी polygon matic जो है वो काफी अच्छी पार्टनरशिप्स कर सकता है। It definitely is one of the crypto जो काफी अच्छे रिटर्न दे सकता है। When we speak about the price point of Polygon Matic, हम लोग कहीं ना कहीं फ्रॉम फाइव डॉलर्स टू टेन डॉलर्स तक polygon matic को जाते हुए उम्मीद कर सकते हैं in the next bull run. But yes, Polygon Matic is probably one of the crypto जिसके बारे में ये बोला जाता है इज वेरी अंडर वैल्यूड। जितनी इसकी बातें होती हैं, जितने इसके बारे में लोग बात करते हैं। साथ ही साथ यस, एक चीज यहाँ पे जरूर है जिसके बारे में काफी लोग ऑलरेडी बात कर चुके हैं, is the supply of Polygon Matic.
उसको लेके भी यहाँ पे डिस्कशंस होते रहते हैं। When we speak about the value, when we speak about the partnerships, when we speak about the developments, polygon matic कहीं ना कहीं स्टैंड आउट करता है from all the other altcoin जो मार्केट में आज के टाइम में अवेलेबल है। यस, polygon matic जो है काफी कंपटीशन फेस कर रहा है आज के टाइम में when it comes to layer 2 solution, जहां पे आर्बिट्रम भी एक नियर कॉम्पिटिटर है ऑफ polygon matic. बट उसी के साथ साथ polygon matic because it's an old crypto, काफी टाइम से मार्केट में है, काफी लोगों ने परचेजेस कर रखा है, कहीं ना कहीं एक उम्मीद है polygon matic को to break its all time high very easily in the next bull run, and उसके बाद एक नया ऑल टाइम हाई बनाएगा। नया ऑल टाइम हाई की अगर हम लोग बात करें, मेनी पीपल एज्यूम कि polygon matic जो है फाइव डॉलर्स टू टेन डॉलर्स तक बहुत ईजिली उस रेंज में जा सकता है। बट यहाँ पे you need to decide what are your price target for polygon matic and किस प्राइस पॉइंट में आप लोग polygon matic या किसी भी और ऑल्ट कॉइन्स को जो आपने क्यूमुलेट कर रखे हैं वहां पे कब आप सेल करना चाहोगे, वो टारगेट आपके माइंड में पहले से डिसाइडेड होने चाहिए। You should not wait for the bull run to come and तब आप डिसाइड करो, बिकॉज उस टाइम हर किसी के अंदर एक ग्रीड आ जाएगा, हर किसी के अंदर एक वो मोमेंट आएगा जब वो बोलेगा यार ये crypto ऑलरेडी राइज हो चुका है, let us wait a little more, थोड़ा और बढ़ने देते हैं तब जाके हम इसको सेल करेंगे। ये आपके साथ ना हो, इसीलिए we request all of you to decide your price target beforehand. ये वो टाइम है जहां पे आप लोग टारगेट्स डिसाइड कर सकते हो, ये वो टाइम है जहां पे मार्केट जो है अभी भी एक अच्छे प्राइस पॉइंट में है जहां पे आप डीसीए कर सकते हो। ये वो पॉइंट है जहां पे मार्केट अभी भी एक बुल रन में नहीं आई है, काफी नए इन्वेस्टर हैं जो मार्केट में आ रहे हैं या श्योरली आ रहे हैं। Looking into the bitcoin halving which is just around the corner, April 24 is the year जहां पे हम लोगों को bitcoin हाल्विंग देखने को मिलेगी। एंड अगर हिस्टोरिकल चार्ट की बात करें, after 8 to 12 months of bitcoin halving हमें मार्केट में एक रन देखने को मिलता है, जिसकी वजह से काफी लोग जो है crypto मार्केट को जानते हैं। And will that run make you a millionaire और बिलियनर, दैट कंप्लीटली डिपेंड्स कि आप लोगों ने यहाँ पे कौन कौन से क्रिप्टोज परचेज कर रखे हैं, क्या क्या टारगेट्स आप लोगों ने ले रखे हैं, क्या वो रियलिस्टिक टारगेट्स हैं नहीं है, that is what you need to decide on. With that said guys, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर करना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.